हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti IAS के इस चैनल पर। यूपीएससी सीएससी प्रीलिम्स 2024 की परीक्षा संपन्न हो चुकी है और हमें उम्मीद है कि आपकी परीक्षा अच्छी हुई होगी और आप सफलता को निश्चित करेंगे। आज के इस खंड में पर्यावरण के खंड से संबंधित प्रश्न और उनके व्याख्यात्मक हल को लेकर हम आपके सामने उपस्थित हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस एपिसोड को पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है, जीव सिकाडा या साइकेडा, मंडूक फुदक, फ्रॉग हॉपर और ताल विसर्पी पॉन्ड स्केटर क्या है? विकल्प ए पक्षी, विकल्प बी मत्स्य, विकल्प सी कीट या विकल्प डी सरीसृप। तो इसका सही विकल्प जो है वो है विकल्प सी कीट। इसके व्याख्यात्मक पक्ष को देखें तो सिकाडा एक ऐसा कीट है जो अपना अधिकांश जीवन भूमिगत रूप से निम्फ के रूप में बिताने के साथ पेड़ की जड़ों से रस चूसते हैं। नर कीट अपने शरीर के किनारों पर उपस्थित झिल्ली को हिलाकर गुनगुनाने की आवाज करते हैं। फ्रॉग हॉपर की जहां तक बात है तो सुपर फैमिली सरकोपोइडा से संबंधित एक कीट है। सरकोपोइडा जो है ये इसका इसकी फैमिली है, इससे संबंधित एक कीट है। शीर्ष पर नुकीला होता है और इसके साथ इसके शरीर का मध्य भाग संकीर्ण होता है तथा यह कूदने वाले मेढक की तरह दिखते हैं। वहीं पॉड स्केटर, जिसे वाटर स्ट्राइडर के नाम से भी जाना जाता है, लंबे पादप युक्त वाले कीट समूह हैं जो जल की सतह पर रहते हैं और हेमिप्टेरा वर्ग से संबंधित है, जिसमें एफिड्स, बेड बग्स और सिकाडा भी शामिल हैं। तो इस लिहाज से आपका सी विकल्प बिल्कुल सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बाजार में मिलने वाली अनेक च्यूइंग गम पर्यावरणीय प्रदूषण का स्रोत मानी जाती हैं। अनेक च्यूइंग गमों में गोंद गम बेस के रूप में प्लास्टिक होता है। विकल्प ए है कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की व्याख्या करता है। बी है कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं किंतु कथन दो कथन एक की व्याख्या नहीं करता है। सी कथन एक सही है किंतु कथन दो सही नहीं है। डी है कथन एक सही नहीं है किंतु कथन दो सही है। तो इसका सही विकल्प ए होगा। कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की व्याख्या भी करता है। जहां तक व्याख्या पक्ष की बात है तो देखें, बाजार में मिलने वाली कई च्यूइंग गम जो है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होती हैं। चिपचिपाहट और नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रकृति के कारण गम को पर्यावरण प्रदूषण का स्रोत माना जाता है। इसलिए कथन एक आपका बिल्कुल सही है, आपका पहला कथन सही है। कई च्यूइंग गम के गम बेस में प्लास्टिक होता है जो आमतौर पर पॉलीविनाइल एसीटेट होता है, जिसको पीवीए हम कहते हैं, पॉलीविनाइल एसीटेट। प्रतिवर्ष च्यूइंग गम से तकरीबन 105 टन से अधिक प्लास्टिक कचरा भी उत्पन्न होता है। इसके अनुसार च्यूइंग गम के अवशेष को एक खतरनाक पर्यावरण प्रदूषक भी माना जा सकता है। इसलिए कथन दो भी आपका सही है, इसलिए आपका पहला विकल्प ए बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ देश दिए हैं, दूसरी तरफ अपने प्राकृतिक आवास में पाए जाने वाला जंतु दिया है। ब्राजील इंड्री, इंडोनेशिया एल्क, मेडागास्कर बोनोबो। उपयुक्त में से कितने सही सुमेलित हैं? आपके सामने विकल्प हैं केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है डी, कोई भी इसमें सही सुमेलित नहीं है। अब सही सुमेल क्या है इसको देख लेते हैं। तो जहां तक बात इंड्री की है तो इंड्री मेडागास्कर का स्थानिक है। इंड्री जो है वो मेडागास्कर से संबंधित है, तो मेडागास्कर का स्थानिक है। ये जंतु मेडागास्कर के उत्तर पूर्वी भाग में मिलते हैं। यह एक संकटग्रस्त प्रजाति है, तो एक सही सुमेलित नहीं है। एल्क जो है, जो लाल हिरण जिसको कहते हैं, यह उत्तरी अमेरिका तथा मध्य एशिया के ऊंचे पहाड़ों में पाया जाता है और पारंपरिक रूप से इनकी सीमा नॉर्वे में पैंसठ डिग्री उत्तर से पैंसठ डिग्री नॉर्थ से आप देख सकते हैं अफ्रीका के 33 डिग्री नॉर्थ तक ये पाए जाते हैं। एल्क की जहां तक बात है तो elk Ireland, Argentina, Chile, Australia और न्यूजीलैंड में पाया जाता है, अतः युग दो जो है वो भी सही सुमेलित नहीं है। बोनोबो की जहां तक बात है तो बोनोबो को केवल कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में कांगो नदी के दक्षिण में स्थित जंगलों में देखा जा सकता है, अतः तीन भी सही सुमेलित नहीं है। इस लिहाज से आपका जो विकल्प डी है वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष एक ऐसे कीट के साथ एक अद्वितीय संबंध को दर्शाता है जो इस वृक्ष के साथ सह विकसित हुआ है और वह एकमात्र कीट है जो इस पेड़ को परागित कर सकता है? विकल्प ए अंजीर, विकल्प बी महुआ, विकल्प सी चंदन या विकल्प डी सेमल या सिल्क कॉटन। तो इसमें अगर सही विकल्प की बात करें तो आपका विकल्प ए अंजीर बिल्कुल सही है। अंजीर का पेड़ जो होता है, जिसको फिकस माइक्रोकार्पा भी कहते हैं, अपनी वायवीय मूल के लिए प्रसिद्ध है, जो शाखाओं से अंकुरित होता है और अंततः मिट्टी तक पहुंच जाता है। इस वृक्ष का एक कीट के साथ भी अद्वितीय संबंध है जो इसके साथ ही विकसित होता है और एकमात्र कीट है जो इसे परागित कर सकता है। कीट के शरीर का आकार और माप अंजीर के फल के समान ही होता है तथा अंजीर की प्रत्येक प्रजाति अपने विशिष्ट परागणकर्ता कीटों को आकर्षित करने के लिए एक विशिष्ट सुगंध भी उत्पन्न करती है। इस लिहाज से आपका अंजीर विकल्प ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तितली, मत्स्य, मंडूक, उपर्युक्त में से कितनों में विषाक्त जातियां हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या कोई नहीं? तो देखिए इसका जो सही विकल्प है वो है सभी तीन, अर्थात सी विकल्प आपका बिल्कुल सही है। देखिए कई तितलियों में जहरीले रसायन होते हैं। अगर तितलियों की हम बात करें तो कई ऐसी तितलियां होती हैं जिनमें जहरीले रसायन होते हैं और इनके चमकीले रंग से शिकारियों को खतरे के प्रति ये आगाह करते हैं। रेड लेसविंग, एक आप देख सकते हैं जो रेड लेसविंग होती है।
रेड लेसविंग को पराग से लंबा जीवन और विष दोनों मिलता है तथा पैशन फ्लावर को ग्रहण करने से यह कैटरपिलर की तरह विष का संग्रहण करते हैं। इनके शरीर में पराग साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड नामक विषाक्त पदार्थों को परिवर्तित कर देता है या उसमें परिवर्तित हो जाता है। वहीं अगर मत्स्य की बात करें तो मत्स्य की विभिन्न प्रजातियों में जहरीले बायोटॉक्सिन होते हैं। Groupers, barracuda, moray eel, sturgeon, sea bass, red snapper, amberjack, mackerel, parrot fish, surgeon fish, trigger fish जैसी कुछ मछलियां ऐसी होती हैं जो विषाक्तता का कारण बनती हैं। वहीं अगर मेंढक की बात करें या मंडूक की बात करें तो कुछ मेंढक भी जहरीले हो सकते हैं। जहरीले मेंढक अपनी त्वचा में एल्कलाइड जैसे विषाक्त पदार्थों का उत्पादन और भंडारण करते हैं, जिससे उन्हें छूना हानिकारक हो जाता है। उन्हें आमतौर पर पाइजन डार्ट मेंढक कहा जाता है। इसलिए अगर हम विकल्प की बात करें तो विकल्प सी बिल्कुल सही है, सभी तीनों ऐसे हो सकते हैं जिनमें विषाक्त जातियां पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। काजू, पपीता और रक्तचंदन, उपर्युक्त में से कितने वृक्ष वास्तव में भारत के देशीय वृक्ष हैं? आपसे संख्या पूछी जा रही है कि कितने वृक्ष, केवल एक मतलब एक वृक्ष, केवल दो, दो वृक्ष, सभी तीन या कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा केवल एक, ए विकल्प सही है। एक का मतलब एक संख्या की बात हो रही है, एक दो तीन की बात नहीं हो रही है। कैसे? तो देखिए काजू की जहां तक बात है, अगर काजू को आप देखेंगे तो एनाकार्डियम ऑक्सीडेंटल इसे कहते हैं और ब्राजील के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों का स्थानिक है। काजू की खोज सबसे पहले 1558 के आसपास हुई थी और ये ब्राजील में यूरोपियों ने इसकी खोज की थी। पुर्तगाली जब 1560 में भारत आए थे तो पुर्तगाली अपने साथ काजू को लेकर गोवा में आए, इसीलिए भारत का स्थानिक काजू नहीं होगा। वहीं पपीते की खेती की उत्पत्ति की अगर बात करें तो दक्षिणी मैक्सिको और कोस्टारिका में हुई थी। 16वीं शताब्दी की शुरुआत में इसके उत्पादन को डोमिनिकन गणराज्य और पनामा में देखा गया था, अतः भारत का स्थानिक पपीता भी नहीं होगा। रक्तचंदन की जहां तक बात है तो भारत का ये स्थानिक बिल्कुल है, क्योंकि केवल पूर्वी घाट के दक्षिणी भागों में इसे देखा जा सकता है, इसलिए भारत का स्थानिक है। तो केवल एक अगर संख्या के लिहाज से देखें तो तीसरा रक्तचंदन भारत का स्थानिक है, इसलिए विकल्प ए आपका सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, जलवाष्प के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है यह गैस है, यह एक गैस है जिसकी मात्रा ऊंचाई के साथ घटती है। दूसरा कथन है ध्रुवों पर इसका प्रतिशत अधिकतम है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए।
केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक न ही दो। तो देखिए इसका सही विकल्प है केवल एक। अगर बात करें कि कौन सा कथन सही है तो केवल पहला कथन सही है। कैसे, तो व्याख्या को देखते हैं। दरअसल जलवाष्प जल का गैसीय रूप है। यह पृथ्वी की सबसे प्रचुर ग्रीन हाउस गैस है। वायुमंडल की जलवाष्प का निन्यानवे फीसदी हिस्सा क्षोभ मंडल में होता है। ऊंचाई के साथ जलवाष्प की मात्रा तेजी से घटती है, अतः कथन एक आपका सही है। जलवाष्प की सांद्रता अक्षांशीय स्थिति उत्तर से दक्षिण के साथ बदलती रहती है। इसकी मात्रा उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के ऊपर सबसे अधिक लगभग तीन प्रतिशत तक होती है और ध्रुवीय क्षेत्रों की ओर जाने पर इसकी मात्रा में कमी आती है। इसलिए कथन दो आपका सही नहीं है, कथन केवल एक सही है। इस लिहाज से आपका उत्तर जो होगा वो विकल्प ए सही होगा। अगला प्रश्न है, कई उपभोक्ता उत्पादों के निर्माण के लिए प्रयुक्त होने वाले परफ्लुओरोएल्किल और पॉलीफ्लुओरोएल्किल पदार्थों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है पीएफएएस पेयजल, खाद्य और खाद्य पैकेजिंग सामग्रियों में व्यापक रूप से पाए जाते हैं। दूसरा कथन है पीएफएएस पर्यावरण में आसानी से निम्नीकृत नहीं होते हैं। तीसरा कथन है पीएफएएस के लगातार संपर्क के परिणाम स्वरूप जंतुओं के शरीर में जैव संचय हो सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है, आपको विकल्प के आधार पर चयन करना है। ए है केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन या डी एक दो और तीन। तो इसका सही विकल्प है डी एक दो और तीन। जहां तक बात परफ्लुओरोएल्किल और पॉलीफ्लुओरोएल्किल की बात है तो ये ऐसे रसायन हैं जो ग्रीस, तेल, जल और गर्मी के प्रतिरोधक हैं। इनका पहली बार उपयोग 1940 में इसी दशक में किया गया था और अब ये दाग, धब्बे तथा जल प्रतिरोधी कपड़ों एवं कालीनों, सफाई उत्पादों, पेंट और अग्निशमन फोम सहित सैकड़ों उत्पादों के एक पार्ट हैं, एक भाग हैं। कुछ पीएफएएस को एफडीए द्वारा कुकवेयर, खाद्य पैकेजिंग एवं खाद्य प्रसंस्करण उपकरणों में सीमित उपयोग हेतु अधिकृत किया गया है। पीएफएएस पेयजल, खाद्य पदार्थों, खाद्य पैकेजिंग सामग्रियों एवं अन्य उपभोक्ता उत्पादों में व्यापक रूप से पाए जाते हैं, इसलिए कथन एक आपका बिल्कुल सही है। रासायनिक रूप से अगर देखा जाए तो पीएफएएस बहुत भिन्न हो सकते हैं, हालांकि सभी में कार्बन फ्लोरीन बंध होता है जो बहुत मजबूत होता है, जिसके कारण ये आसानी से निम्नीकृत या डिग्रेडेड नहीं होते हैं। अतः कथन दो भी आपका बिल्कुल सही है। वहीं देखिए, अगर लोग विभिन्न तरीकों से विभिन्न पीएफएएस रासायनिक पदार्थों के संपर्क में आ सकते हैं और समय के साथ लोगों के शरीर से जितने रासायनिक पदार्थों का निष्कासन हो रहा है उससे ज्यादा रासायनिक पदार्थ उनके शरीर में पहुंच सकते हैं। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे शरीर में जैव संचय होता है, इसलिए कथन तीन भी आपका सही है और विकल्पों के आधार पर बात करें तो विकल्प डी आपका सही होगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। कैराबिड बीटल्स, कांतर सेंटीपीड्स, मक्खियां, दीमक, बर या वास्प्स। उपयुक्त जीवों के कितने प्रकार में परजीव्याभ्य जातियां पैरासिटाइड स्पीशीज पाई जाती हैं? केवल दो, केवल तीन, केवल चार, सभी पांच। तो इसका सही विकल्प है केवल तीन। अब कौन-कौन सी जातियां हैं जो पैरासिटाइड स्पीशीज में आती हैं? तो देखिए, अगर हम इसकी बात करें तो हमेशा ये इस प्रकार के कीट होते हैं, उनके लार्वा का समूह होते हैं जो भोजन के लिए किसी अन्य पर निर्भर होते हैं। परजीव्याभ में बर अगर हम बात करें, वास्प्स की बात करें, मक्खियां जैसे टैचिनिड मक्खियां, बीटल्स, कैराबिड बीटल्स और कीट जैसे गार्डियन कीट, ये प्रजातियां शामिल होती हैं। कांतर की बात करें तो सेंटीपीड्स की बात करें तो विशेष रूप से शिकारी होते हैं। ये लगभग हर छोटे और कोमल जंतु जिसमें कीट एवं अन्य जीव शामिल होते हैं, इनको खाते हैं, इसलिए उन्हें परजीव्याभ्य नहीं माना जा सकता है। दीमक का भोजन जहां तक की बात है तो मुख्य रूप से सेल्यूलोज होता है, जो लकड़ी, घास, पत्तियों, ह्यूमस और वनस्पति की मूल सामग्री को जैसे कागज, कार्डबोर्ड, कपास, इससे प्राप्त होता है। इसलिए दीमक को परजीव्याभ्य के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। इसलिए दिए विकल्प में तीन परजीव्याभ्य हैं। कौन-कौन है? तो पहला कैराबिड बीटल्स हो जाएंगे, मक्खियां हो जाएंगी और बर्र हो जाएंगे। तो इस लिहाज से आपका विकल्प जो है केवल तीन, बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इंडियन फ्लाइंग फॉक्स को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अधीन पीड़क जंतु की श्रेणी में रखा गया है। दूसरा कथन है, उपयुक्त कथनों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं तथा कथन दो कथन एक की व्याख्या करता है। कथन एक और कथन दो दोनों सही हैं किंतु कथन दो कथन एक की व्याख्या नहीं करता है। कथन एक सही है किंतु कथन दो सही नहीं है, या कथन एक सही नहीं है किंतु कथन दो सही है। तो इसके सही विकल्प को अगर आप देखेंगे तो दिए गए विकल्पों में से कोई भी विकल्प सही प्रतीत नहीं होता है। ऐसे में डिपेंड करता है कि कमीशन किसको सही मानता है। व्याख्यात्मक पक्ष की अगर बात करें तो इंडियन फ्लाइंग फॉक्स जो होता है, ये फ्लाइंग फॉक्स इसको आमतौर पर पीड़क जंतु माना जाता है क्योंकि वे बागानों को नष्ट करते हैं और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 5 के तहत इसे भी इसी तरह का आधिकारिक दर्जा प्राप्त था जब तक कि इसे उच्च स्तर की सुरक्षा प्रदान करने वाली अनुसूची 2 में सूची में नहीं डाल दिया गया। अतः कथन एक सही नहीं है। वहीं अगर इसके आहार की बात करें तो ये फलों का रस, गूदा और कभी-कभी कीड़े खाता है, इसलिए कथन दो भी सही नहीं है। तो इस लिहाज से अब इसका क्या सही विकल्प होगा ये भविष्य के गर्त में है। तो आज के पर्यावरण खंड में इतना ही। अन्य खंड के व्याख्यात्मक हल भी Drishti IAS चैनल पर उपलब्ध हैं। अगर उन्हें आप देखना चाहते हैं तो Drishti IAS चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।